ये प्यारा सा cookware बढ़ा देगा आपके किचन की शान को। Hello doston, तो आज के video mein Maine ये बहुत ही प्यारा सा सिरेमिक का cookware के bare mein आपको बतलाऊंगी। ये एक sauce pen है, non stick new innovative ceramic के नाम से, नॉन स्टिक इंडक्शन cookware जो कि मल्टीपर्पस आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसका यूज़ आप मल्टीपर्पस तरीके से कर सकते हैं, आप कुछ भी इसमें कुक कर सकते हैं। तो हाई हीट को बर्दाश्त कर सकता है, ड्यूरेबल है। और ये जो है कि इसका जो सिरामिक का कोटिंग है ये बहुत ही हार्ड ceramic coating इसमें लगाया गया है।
ये जो
जो है मेटल फ्रेंडली भी है। तो ये नॉन स्टिक चार लेयर में इसका कोटिंग हम लोग को मिल रहा है। टॉप कोटिंग और रेनफोर्स्ड कोटिंग, इंटरमीडिएट कोट और बेस कोट। तो चार तरह का कोटिंग यहाँ पे मिल जा रहा है। तो फ्रेंड्स, ये जो ceramic cookware है ना, इसको आप गैस पे भी यूज़ कर सकते हैं और इंडक्शन पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो आपको साइड में देखिए यहाँ पर बहुत तरह का इनका अपना और भी आता है। तो ये निर्लॉन का है जो आज मैं आपको बतला रही हूँ, निर्लॉन का है। तो इसी का देखिए गोल्ड रश सेट आता है, रेड स्टोन सेट आता है, रेड वेलवेट सेट आता है, स्मोकी वुड आता है, अल्टीमेट cookware सेट है, ब्राउनी ग्रेनाइट सेट है, ब्लू सी सेट है, गैलेक्सी गिफ्ट सेट है। देखिए यहाँ नीचे जो ग्रीन कलर का है गैलेक्सी गिफ्ट सेट के नाम से। तो ये सारा अपना यहाँ इन्होंने एडवर्टाइज़ किया है कि क्या क्या मिलता है इसमें। और इस तरफ में लिखा हुआ है कि ग्रीन शेफ ग्रेनाइट सेट और साइड में है ऑर्चिड ग्रेनाइट सेट। देखिए यहाँ easy to wash and clean, consume less gas, मतलब कम गैस खर्चा करेगा। और कुकिंग ऑयल का ज़रूरत भी आपको कम है, नहीं डालना है ज़्यादा। और क्लीन एंड हेल्दी कुकिंग इसमें होता है। और हैंडल जो इसका बतला रहा है, स्टर्डी हैंडल भी इसका मिल जाता है बहुत ही अच्छे पकड़ के साथ। तो इनका बहुत सा आता है। देखिए यहाँ पर भी दिया हुआ है bling cookware set, regal purple cookware set, ruby granite set. तो साइड में और भी दिया हुआ है। तो आपको जो भी पसंद है आप ऑनलाइन देखिए और मंगा सकते हैं। मेरे पास ये है निर्लॉन का new innovative ceramic non stick वाला ये जो है sauce pen. देखिए इसके साथ एक ग्लास लिड मिल जाता है, बहुत प्यारा। और ये जो ग्लास लिड है बहुत अच्छा हीट को बर्दाश्त कर सकता है। देखिए इसके साथ एक वारंटी कार्ड भी मुझे मिल गया है। ये रहा हमारे पास वारंटी कार्ड। तो ये जो है ना, इसका मतलब मेन बेस जो है वो तो एल्युमिनियम है, लेकिन ये ceramic coating अंदर से किया हुआ है, hard ceramic coating. Friends, coating जो है बहुत ही अच्छा है इसका। और इसको मैं, ऐसा नहीं कि मैंने तुरंत मंगाया और आपको बतला रही हूँ, इसको मैंने पहले भी यूज़ किया है और पहले की वीडियो भी जाके आप देख सकते हैं, उसमें भी मैंने दिखलाया है। तो बहुत बार मैंने इसमें कुकिंग किया है, स्ट्रॉबेरी क्रश मैंने बनाया था और इसी पैन के इस्तेमाल में से किया था और बहुत सा मैंने इसमें कुकिंग किया है, इसलिए बतला रही हूँ कि मुझे तो बहुत अच्छा लगा। ये क्रश जो कि केक में, केक के लिए हमने बनाया था, तो मेरे चैनल पर इसकी वीडियो है, जाके देख सकते हैं स्ट्रॉबेरी क्रश की।
तो इस तरह से मैं बोल सकती हूँ कि इसका बहुत अच्छा काम करता है ये। हैंडल भी बहुत ही, जैसे कि लिखा है, बहुत ही अच्छा इसका हैंडल की पकड़ में भी बहुत अच्छा है। पीछे से देख सकते हैं ये इंडक्शन में भी चलेगा और आपका गैस पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा हैंडल मिल जाता है हमें इसके साथ। कैपेसिटी की बात करें तो कम से कम डेढ़ लीटर का ये आपका sauce pen है। ऑरेंज कलर का ये कलर बहुत प्यारा था, इसलिए मैंने इसको बहुत, मैं सोच रही थी कि इसको ज़रूर मंगाऊंगी। इसका और भी देखिए, जैसे मैंने बतलाया कि बहुत तरह का आ रहा है, तो आप वो सब भी ले सकते हैं, कोई भी जो आपको पसंद है तो ऑनलाइन आप परचेज़ करिए। मैंने तो ऑनलाइन ही इसको परचेज़ किया था और बहुत ही सिल्की अंदर से इसका कोटिंग है। साथ ही ये ग्लास लिड बहुत ही मजबूत होता है, कुछ भी कुकिंग आप करिए। यहाँ पर देखिए एक छोटा सा छेद भी बना हुआ है गैस निकलने के लिए और बहुत ही इसका जो लिड है ना बहुत प्यारा है। और इसमें आप जितने भी देर कुकिंग करिए ना, लिड को कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो, ग्लास लिड जो है पूरे अच्छे से हीट बर्दाश्त कर सकता है। मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप ऐसा सिलिकॉन का चम्मच इस्तेमाल करिए इसके साथ, क्योंकि देखिए मेटल वगैरह ज़्यादा मैंने अक्सर देखा है कि मेटल जो है वो ceramic coating हो, कोई भी कोटिंग जैसे हम लोग लेते हैं बर्तन, तो कोटिंग को थोड़ा ख़राब करता ही है। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूँगी, मैंने भी हमेशा मैं इस ये मतलब सिलिकॉन वाला ही चम्मच इस्तेमाल करती हूँ, स्पैचुला इस्तेमाल करती हूँ, जिससे कि हमारा सिरेमिक बहुत दिनों तक सही बना रहता है। और जब भी आप इसको साफ़ करें ना तो उसको पहले रूम टेम्परेचर पर आ जाने दें, उसके बाद ही इसमें पानी डालें और तुरंत मतलब धोने के लिए इसको गर्म में ही स्टार्ट ना कर दें, इससे जो है ना आपका सिरामिक सही रहेगा। तो इसमें देखिए हम लोग जब भी पकाएंगे ना, इसमें बहुत ही ईज़िली मतलब निकल जाता है, कोई भी स्टिक नहीं होता है इसमें। इसमें आपको ज़्यादा तेल डालने का ज़रूरत नहीं है, बस कम तेल में ही आपका खाना पक जाता है। क्योंकि नॉन स्टिक है तो ज़्यादा तेल डालने की ज़रूरत है ही नहीं। देखिए कुछ भी पकाते हैं, देखिए एकदम बिल्कुल नहीं चिपकता है, बहुत ही आसानी से निकल जाता है। ऐसा भी नहीं है कि पकने के बाद आपको झमेला होगा, पकने के बाद भी आपका कोई झमेला नहीं है, इसको तो पानी से भी छूट जाता है। अगर तेल थोड़ा ज़्यादा डाले हैं, अगर तेल हल्का फुल्का लग भी गया है सिरामिक में, तो क्या है आप उसको सोप वाला वाटर से आप साफ़ कर सकते हैं। शैम्पू वाला शैम्पू वाला जो पानी होता है, मतलब कि हार्श साबुन मत इस्तेमाल करिएगा, जो कठोर साबुन इस्तेमाल मत करिएगा, थोड़ा सा सोपी वाटर इस्तेमाल कर सकते हैं और उसको आप साफ़ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर तो आपको जो चौड़ाई में आपको डायमीटर में मैं बताऊँ तो ये 18 सेंटीमीटर का, 18 सेंटीमीटर का आपको मिल जाता है डायमीटर में इसका। इसका अभी जो प्राइस मिल रहा है सेवन सिक्सटी थ्री रुपीज़। तो ऑनलाइन अलग-अलग आप साइट में जाकर के देख सकते हैं, कहीं कम में भी मिल रहा होगा, तो वो चीज़ आप सर्च कर लीजिएगा फ्रेंड्स अगर आप ये वाला लेना चाहते हैं। और ये सिलिकॉन का ना स्पैचुला भी एक ज़रूर ले लीजिएगा, ताकि इसके साथ काम करने में ना आपको बहुत आसानी होगा। वैसे तो लकड़ी वाला भी बहुत से लोग क्या करते हैं कि जो भी नॉन स्टिक वाला होता है उसमें लकड़ी भी का भी चम्मच इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी आपको कि सबसे बेहतर आपके लिए यही सिलिकॉन वाला रहेगा। और एक चीज़ सजेस्ट करूँगी आपको कि जो डीप फ्राई हम लोग करते हैं ना, बहुत सा तेल डाल के, जैसे पूड़ी छान रहे हैं या पकौड़ी छान रहे हैं, तो ना आप ज़्यादा इस बर्तन का इस्तेमाल मत करिएगा। मैं भी नहीं करती हूँ इस तरह से बहुत ज़्यादा, मतलब कि इस तरह का तेल का काम बहुत ज़्यादा मैं इसमें नहीं करती हूँ। और वो सब हम लोग कभी-कभी ही बनाते हैं, पकौड़ी पूड़ी ये सब, तो वो सब के लिए आप दूसरा बर्तन एक रखिए, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और ये ऐसा करने से क्या है ना, ये बर्तन आपका हम बहुत दिनों तक अच्छा बना रहेगा। तो हल्का तेल डालकर आप खाना बनाइए इसमें और बहुत अच्छा इसका रिज़ल्ट आता है। देखिए यहाँ पे मैंने ना आइसक्रीम मिक्स को इसमें पकाया था क्योंकि मुझे आइसक्रीम बनाना था। अभी देखिए कितना आराम से ना ये निकल जाएगा। बाकी तो ऊपर थोड़ा पक के स्टिक हुआ है, लेकिन वो भी क्या है ना, पानी लगा के ही हट जाता है, क्योंकि तेल तो हमने इसमें बिल्कुल डाला ही नहीं था आज। खैर तो देखिए कितना ईज़िली हम लोग इसको निकाल लेते हैं और बिल्कुल नीचे में आपको दिखला रही हूँ, बिल्कुल स्टिक नहीं होता है। तो मैंने बहुत बार इस, इसको इस्तेमाल किया और मुझे हमेशा अच्छा लगा। देखिए नीचे में स्टिक नहीं होता है, साइड में जो थोड़ा सा सट गया है तो वो जल के नहीं सटा है, बल्कि
बल्कि पकते समय ना थोड़ा सूख गया था ना पानी उसका।
तो वो ना पानी से ही निकल जाएगा अगर तेल नहीं है तो, और अगर हल्का तेल है तो भी आपका पानी से ही निकल जाएगा। तो इसी का ना मैंने कढ़ाई भी लेके रखा हुआ है। मुझे इतना अच्छा लगा कि मैंने फिर इस, इस sauce pen को मंगवाया था। देखिए पानी डाल के ही ना कितना इजीली निकल जाता है, बस ये थोड़ा सा फूल जाएगा ना पानी से, बहुत इजीली ये निकल आएगा। इसको पानी से ऐसे फुला दीजिए और धीरे धीरे हाथों से ये कर लीजिए, या जो स्पॉन्ज आता है ना, जो बिल्कुल नरम वाला स्पॉन्ज, उससे कर लीजिए। ऐसे ही मैंने इसको पानी से ही धो लिया था। ये देखिए इस पानी को फेंक के एक बार और पानी से धो लेंगे और उसके बाद देखिए कितना अच्छा हमारा साफ़ हो गया। तेल नहीं था वो, और अगर थोड़ा थोड़ा सा तेल आप डाल के खाना बनाते हैं तो उस समय भी आपका पानी से ही काम हो जाएगा। लेकिन अगर थोड़ा सा भी तेल आपको लग रहा है ना, थोड़ा सा सोपी वाटर डाल डाल के, और शैम्पू जैसा ही रहना चाहिए, ज़्यादा हार्श वाला साबुन इस्तेमाल मत करिएगा। तो ये सब कुछ तरीका है जिससे आप अपना नॉन स्टिक को बहुत अच्छा रख सकते हैं बहुत दिनों तक। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहेगी। अगर आप किचन में इस तरह का बर्तन यूज़ करना चाहते हैं, ये आपके किचन के शान को बढ़ा देगा, बहुत खूबसूरत लगता है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा। और हाँ, अगर आपके कोई भी सवाल हैं तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आप केक बनाते हैं तो ये वाली वीडियो जो मैंने बीटर के बारे में दी थी, इसको भी जा कर के ज़रूर देखिएगा, ये आपको बहुत हेल्प करेगी। केक से रिलेटेड ये जानकारी आपके लिए बहुत यूज़फुल रहेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.